राजस्थान में चुनावी माहौल के चलते राजनीतिक सरगर्मियाँ दिखाई दे रही हैं। कांग्रेस और भाजपा एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं और इसी के चलते शुक्रवार को भाजपा ने बिजली को लेकर कांग्रेस को आड़े हाथों लिया। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया ने एक बयान जारी किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि डिस्कॉम नब्बे हज़ार करोड़ के कर्ज में डूब गया है। वसुंधरा राजे ने कहा कि हमारे समय में हर जगह लोगों को बिजली मिलती थी, लेकिन अब बिजली सप्लाई की व्यवस्था ठप हो गई है। 2013 में कांग्रेस ने अठहत्तर हज़ार करोड़ का कर्ज छोड़ा था। हमारी सरकार बनी तो हमने उसमें से अड़सठ हज़ार करोड़ रुपए अपने ऊपर ले लिए थे। हमारे समय में बिजली व्यवस्था ठप होने पर ट्रांसफार्मर बहत्तर घंटे में बदल दिए जाते थे, लेकिन अब बहत्तर दिनों तक कोई काम ही नहीं हो रहा है। बिजली कनेक्शन जहाँ एक सप्ताह में मिल जाया करते थे, वो लंबे समय तक नहीं मिल रहा है। वसुंधरा राजे ने कहा कि डिस्कॉम पूरी तरह से कर्ज में डूब गया है, जिस वजह से प्रदेश में बिजली की व्यवस्था प्रभावित हो रही है। बिजली महकमा पूरी तरह से प्रबंधन का शिकार हो गया है और उसके पास कोयला और खरीदने के लिए कोई रोड मैप नहीं है। मुफ़्त में बिजली देने का सपना दिखाकर लोगों का जीवन मुश्किल कर दिया है इस राजस्थान सरकार ने।